oppo mobile me app lock kaise kare? हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu, अगर आपके पास भी ओप्पो का मोबाइल है और आप अपने oppo mobile में जो है किसी भी प्रकार के ऐप में लॉक लगाना चाहते हैं, आप कोई भी ऐप को लॉक करना चाहते हैं, उस पर app lock लगाना चाहते हैं, आप कैसे लगा सकते हैं, इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में batane wala hu। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। oppo mobile me app lock करना काफ़ी आसान है। अब यहाँ पर हम इस्तेमाल करते हैं स्नैपचैट, व्हाट्सएप, यूट्यूब, इंस्टाग्राम। तो इन सारे एप्लीकेशन में हमें जो है लॉक लगाना है, हम कैसे लगाएंगे इसके लिए आपको सिंपल सा ध्यान से देखना है। आप अपने फ़ोन के सेटिंग में सबसे पहले आ जाइए। फ़ोन के सेटिंग आप खोल लीजिए और जैसे ही फ़ोन के सेटिंग ओपन कीजिएगा तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा। थोड़ा सा नीचे आइए, नीचे स्क्रॉल कीजिए इस तरीके से, तो यहाँ पे एक ऐप्स वाला बटन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। ऐप्स वाले बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे इस तरीके से कीजिएगा ना तो यहाँ पर आपको app lock का बटन दिख जाएगा। अगर यहाँ पे ना मिले तो आप बैक आ जाइए फिर से और यहाँ पे सेटिंग में जो आपको सर्च का ऑप्शन दिख रहा है इस पे क्लिक कीजिए और सर्च कीजिए app lock. आपके सामने app lock का सेटिंग आ जाएगा, तो आप डायरेक्ट इस पर क्लिक कर दीजिए। अब क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा app lock का। आपको क्या करना है, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही app lock के बटन पे क्लिक करते हैं ना तो यहाँ पर फिर से एनेबल करने के लिए बोलेगा app lock, आपको इस पे क्लिक करना है और सेटिंग वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बोलेगा सेट प्राइवेसी पासवर्ड। आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको जो है अपना use a different password type पे क्लिक करना है। यहाँ से आप 4 डिजिट का, 16 डिजिट का या फिर पैटर्न लॉक भी लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर 4 डिजिट का कोई पासवर्ड सेट कर देता हूँ ताकि हमें खोलने में आसानी हो। अब इसके बाद यूज़ के बटन पे क्लिक करना है। दोबारा आपको सेम वही डालना है। फिर आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आता है। आपको यहाँ पर 20 कैरेक्टर में आपको यहाँ पर अपना सही सही नाम डाल देना है, ताकि यहाँ पर क्या होता है ना कि अगर वो ना पासवर्ड याद रहे तो आप इसमें ये वाला पासवर्ड भी डालकर खोल सकते हैं। इस तरीके से मैं यहाँ पर डाल दिया हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर के साइड में राइट का बटन दिखेगा, आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। उससे पहले चेक कर लीजिएगा टीचर्स नेम है तो आपको यही डालना है। इसके बाद सेव के बटन पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपके मोबाइल का जितना भी ऐप होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा। अब जिस भी ऐप पे लॉक लगाना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करें। जैसे कि मुझे इंस्टाग्राम में लगाना है तो सिंपली मैं यहाँ पे इंस्टाग्राम पे क्लिक करूँगा, हमारा इंस्टाग्राम लॉक हो जाएगा। जैसे ही हम यहाँ पे इंस्टाग्राम को ओपन करेंगे तो हमसे यहाँ पर लॉक पूछा जाएगा और जैसे ही हम इस लॉक को यहाँ पर एंटर करते हैं तो हमारा इंस्टाग्राम खुल जाता है। इस तरीके से आप अपने जो है यहाँ पर फ़ोन में app lock कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।